नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। देश भर में बारिश का कहर जारी है। तेज बारिश और बाढ़ से लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। हिमाचल प्रदेश में भी जाते जाते मानसून कहर बरपा रहा है। लगातार हो रही बारिश कई जगहों पर हादसे का सबब बन रही है। जगह जगह लैंडस्लाइड से जानमाल को भारी नुकसान हुआ है। ऐसे में पेट्रोल पंप में चट्टान गिरने का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। लैंडस्लाइड की ये घटना सीसीटीवी में कैद हो गई। वहां खड़े एक तेल टैंकर समेत तीन वाहन इस चट्टान की चपेट में आ गए। यहां एक व्यक्ति को चोट भी आई है, जिसे अस्पताल में भर्ती किया गया। ये वीडियो हिमाचल प्रदेश के शिमला से 30 किलोमीटर दूर एक पेट्रोल पंप पर चट्टान गिरने का है। दरअसल शिमला जिले के ठियोग शहर में 20 अगस्त को पेट्रोल पंप पर रात करीब ढाई से तीन बजे एक बड़ी चट्टान गिरने का डरावना मंजर वीडियो में कैद हुआ। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि जब यह हादसा हुआ उस वक्त लोग पेट्रोल पंप में पेट्रोल भरवा रहे थे। वीडियो में कुछ लोग अपनी जान बचाकर भागते भी नजर आए हैं। हादसे में एक व्यक्ति घायल हुआ है और चार गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है। वहीं चट्टान गिरने से जमीन पर दो से तीन फीट गहरा गड्ढा हो गया। पेट्रोल पंप पर बड़ी चट्टान गिरने से काफी नुकसान हुआ है। इसकी चपेट में पंप मशीन सहित दो गाड़ी भी आई हैं। वीडियो में आप देख सकते हैं कि चट्टान गिरती देख एक शख्स मौके से भाग खड़ा हुआ, जबकि एक तरफ कार के साथ खड़े लोग बाल बाल बच गए। चट्टान दो हिस्सों में गिरती है और एक हिस्सा पंप पर पेट्रोल भरने वाली मशीनों के ऊपर गिरा, जबकि दूसरा हिस्सा मशीनों के पास। वीडियो के अंत में दो लोग चट्टान के पीछे से भागते हुए भी नजर आ रहे हैं। ज्यादा बारिश तबाही का कारण बन रही है, क्योंकि मानसून की बारिश से जमीन की सतह स्पंज की तरह हो जाती है। अधिक बारिश होते ही ये जान व माल दोनों का नुकसान कर रही है। अभी भी हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website W W W dot J B T dot com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।